Hi guys, I'm HemantJain and welcome back to your favorite show HJ presents Fun with Stocks. So guys, आज की वीडियो में अगेन मैं काफ़ी अच्छा स्टॉक लेके आया हूँ and because see previous video में मैंने आरईसी लिमिटेड पे डिस्कशन की थी एंड PFC का जो बिजनेस है इनका भी सिमिलर ही बिजनेस है, तो इस वीडियो को ज़्यादा टाइम uh, नहीं लगेगा हमें इस वीडियो को कवर करने में। So please be with me till the very end, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। एंड अगर आप एंड तक रहते हैं तो एंड में मैं एक और बोनस स्टॉक पे डिस्कशन करूंगा जो मैं पहले कई बार उस पर डिस्कशन कर चुका हूं। उस स्टॉक ने हमें थर्टी थर्टी परसेंट का प्रॉफिट दो बार दिया है एंड वो स्टॉक स्टिल बहुत ही अच्छे प्राइस पे आया हुआ है। So all these things we are going to discuss in this video. Let's get started. So guys, uh, majorly इस वीडियो में मैं PFC पे डिस्कशन करूंगा कि इसका बिजनेस भी बेसिकली आरईसी लिमिटेड जैसा ही है। REC is this REC limited. इसका डिटेल बिजनेस मैंने डिस्कशन किया था अपनी प्रीवियस वीडियो में, आप जाके जरूर देखना उसे। तो, uh, PFC की बात की जाए तो सिमिलर काम करती है ये। ये बेसिकली बॉन्ड की फॉर्म्स में पैसा उठाती है। Uh, कुछ टाइम पहले ही मैं एक बार आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा पैसा किस तरीके से रेस करती हैं ऐसी फर्म्स। सी बिकॉज ये होती है non deposit taking NBFC. Non deposit taking मतलब see Bajaj finance and Bajaj Finserv तो फिर भी हमसे एज अ एफडी की फॉर्म में पैसा ले सकते हैं, ऐसी फर्म्स हमसे पैसा नहीं ले सकती, तो ये पैसा लेती है इन टर्म्स ऑफ बॉन्ड। कि PFC ने कुछ टाइम पहले ही 2021 में ही सितंबर में एक यूरो बॉन्ड इशू किए थे जिसपे इन्होंने यूरोपियन मार्केट से 300 मिलियन यूरोस उठाए थे। Uh, it's made through Euro green bond and making it the first ever Indian NBFC to make a Euro bond issue in this. This issue will mature, मतलब 2028 तक चलेगा, 7-8 साल का इसका पीरियड है अच्छा खासा। पॉइंट uh, इज इनका जो बिजनेस है ये कैसे वर्क करता है, ये हमसे डायरेक्ट पैसा नहीं लेती हैं, ये बॉन्ड्स के थ्रू पैसा उठाती हैं एंड देन इंडिया की जो भी PowerSector रिलेटेड कंपनीज को है, नाम में ही आपको दिख रहा है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, तो ये PowerSector रिलेटेड जो कंपनीज हैं उन्हें बॉन्ड देती हैं। तो इसने किन किन को बॉन्ड दे रखा है एग्जैक्टली ये मेंशन नहीं है किन किन को दे रखा है, बट इनडायरेक्टली मेंशन है कि कन्वेंशनल जनरेशन ऑफ जो पावर होती है उसमें इनका लोन का एक्सपोजर 49% है, power transmission and power distribution में लोन एक्सपोजर 40% है, रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जो कंपनीज हैं उनमें इनका एक्सपोजर 10% है एंड जो बाकी अदर कंपनीज होगी उनमें इन्होंने 1% लोन दे रखा है। तो लोन का हमें आइडिया लग गया। लाइबिलिटी जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन किया ही है कि ये बॉन्ड्स के थ्रू पैसा उठाते हैं, तो 60% पैसा इनका डोमेस्टिक बॉन्ड के थ्रू आया हुआ है, 16% पैसा इनका फॉरेन करेंसी बोरोइंग के थ्रू आया हुआ है, बाकी सबऑर्डिनेट बॉन्ड्स हैं और ये लोन सीधा बैंक से भी ले लेते हैं, तो वहां से भी इनका 20% पैसा इनके पास आया हुआ है। इसके अलावा एक चीज़ और मैं मेंशन करना चाहूँगा, इन्होंने आरईसी लिमिटेड को एक्वायर भी कर रखा है। तो आरईसी लिमिटेड जो है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आती है मेजरली, लेकिन उसका इन्होंने 52% स्टेक प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से खुद ले लिया है। तो इसीलिए अगर मैं आपको आरईसी इंडिया की बुक्स में जाके दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे इसका 52% स्टेक पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के ही पास है। तो ये भी बहुत अच्छी बात है कि वहां से जितना प्रॉफिट आएगा वो भी एक तरीके से इसी की बुक्स में आएगा PFC की।
तो इनके बिजनेस का हमें आइडिया लग गया, बॉन्ड्स के थ्रू पैसा उठा के पावर रिलेटेड कंपनीज को देते हैं, बिजनेस अच्छा चल रहा है। ये हम कैसे आइडिया लगाएंगे? ये एक आइडिया तो यहाँ से लग जाएगा कि, अ, फर्स्ट पॉइंट इज इनके एनपीएस बहुत कम है। इनके जो नेट एनपीए है वो सिर्फ 1.19% है, जो कि बहुत ही कम है और जो कि मार्च 21 से कम हुए हैं। एसेट क्वालिटी इनकी काफ़ी अच्छी है, विच मीन्स, एंड उसके अलावा इनकी जो सेल्स और रेवेन्यू की फिगर्स हैं वो लगातार बढ़ रही हैं, मतलब लिटरली शानदार फिगर्स हैं। सेल्स 14,000 से करोड़ से ग्रो होती हुई 19,000 करोड़ पे है अभी। नेट प्रॉफिट 3,200 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 3,700 करोड़ तक पहुंच गए हैं। सो, अब अगर हम इसके, अ, क्वार्टरली रिजल्ट पे, अ, अगर मैं ईयरली बेसिस पे देखना चाहूँ तो ईयरली बेसिस पे इनकी सेल्स 8,000 करोड़ से बढ़ती हुई 72,000 करोड़ हुई है। ये लिटरली बहुत शानदार ग्रोथ है। और नेट प्रॉफिट तो आपको दिख ही रहा है 2,300 करोड़ से बढ़ता हुआ 13,000 करोड़ तक आए हैं। लगातार ग्रोथ हो रही है, लगातार इनकी बोरोइंग कैपेसिटी भी, अ, बढ़ रही है। और यहीं अगर मैं प्रमो-, अ, होल्डिंग पैटर्न देखना चाहूँ तो होल्डिंग में पब्लिक के पास सिर्फ 12% होल्डिंग है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। ऑल्दो रिसेंटली डी आई आई ने स्टेक बेचा है, इसमें से एल आई सी ने अपना स्टेक कम किया है, H D F C trust ने अपना स्टेक, मतलब यहाँ पे मेरे को नहीं दिख रहा है तो प्रोबेबली थोड़ा सा कम किया है, तो थोड़ा सा इशू हो सकता है। लेकिन पब्लिक के पास सिर्फ 12% है, मेजोरिटी ऑफ द स्टेक अभी भी, अ, बिग प्लेयर्स के पास ही है, जिसमें से 56% प्र-, अ, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है, बाकी एफ आई एस के पास है, डी आई एस के पास है। एंड सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात जो मेरे को लगती है वो है कि यार ये इसका पीई रेशियो सिर्फ 2.5 है। सी, मैंने पहले भी ये डिस्कस किया है, फिर से डिस्कस कर देता हूँ। ऐसी कंपनीज इतने कम पीई रेशियो पे आती तो है लेकिन रहती नहीं है बहुत टाइम से। ऑल्दो ये कंपनी काफ़ी टाइम से इसी पीई रेशियो पे है, लेकिन मेरे को नहीं लगता ज़्यादा टाइम तक टिकेगी। आपको दिख ही रहा है कि पीई रेशियो इसकी नीचे ही मेंटेन है, पहले 4 थी उसके बाद 3 थी, काफ़ी काफ़ी टाइम हो गया है, काफ़ी ज़्यादा नीचे है ये। और सेल्स रेवेन्यू इनके लगातार फिगर आपको दिख ही रहे हैं कि बढ़ रहे हैं, जो कि ये, अ, ब्लू वाले बार हैं। तो कब ये ब्रेकआउट देगा मेरे को नहीं पता, लेकिन 3-4 साल में मु-, मुझे इसमें काफ़ी, काफ़ी ज़्यादा अच्छे गेन की एक्सपेक्टेशन है। प्लस ऐसे स्टॉक बुक वैल्यू तक भी जाते हैं। सी, आपके पास इस पॉइंट पे दो चॉइस है, एटलीस्ट मेरे पास दो चॉइस है। मैंने क्या डिसीजन लिया है, या तो मैं इसको बुक वैल्यू तक देखूं और फिर ये सोचूं कि यार 2 साल पहले या 3 साल पहले काश मैंने इन्वेस्ट कर दिया होता, मेरा पैसा डबल हो जाता, या मैं इन्वेस्ट कर दूं। So to be very honest with you guys, मैंने PFC में भी इन्वेस्टमेंट की है, मैंने आरईसी लिमिटेड में भी इन्वेस्टमेंट की है, ठीक है। एंड सो एक बार इसका टेक्निकल चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूंगा मैं। सो इसका ऑल टाइम हाई जो अभी तक रहा है वो रहा है 192 तक का। पहली बात तो इसे बुक वैल्यू तक जाना चाहिए, but for a while book value को गोली मारो। अगर यहाँ से ये सिर्फ ऑल टाइम हाई को टच भी कर देना, जो कि करेगा क्यों, क्योंकि सेल्स और net profit all time high की फिगर्स आ रही हैं, क्योंकि ईयरली बेसिस का net profit next level all time high पे है, एंड, uh, इवन क्वार्टरली बेसिस पे भी सेल्स ऑल टाइम हाई पे हैं, इसलिए टच करेगा। सेकेंड थिंग, uh, ऐसी चीज़ें बुक वैल्यू तक जाती हैं, एंड क्योंकि ये नेट प्रॉफिटेबल है तो जितना ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट हो रहा है वो इनकी बुक्स में और ऐड होता रहेगा, तो ये बुक वैल्यू भी धीरे-धीरे बढ़ती रहेगी एज ए रिजल्ट।
मे बी दो तीन साल बाद इसकी बुक वैल्यू ढाई सौ से बढ़ के तीन सौ हो जाए, तो तब अगर ये उस वैल्यू को टच करता है तो नेक्स्ट लेवल गेन आएगा। बट अभी के लिए अगर मैं वो ना भी मान के चलूं, अभी के लिए मैं इतना भी मान के चलूं जो इसकी book value that is 255, यहां से अगर सिंपल ये 255 तक भी जाता है तो कितना पोटेंशियल है एक बार हम देख लेते हैं। तो पैसा हमारा इजीली डबल हो सकता है। अब तुम बोलोगे हेमंत कितना टाइम लग सकता है? यार दो साल, तीन साल, चार साल लग सकते हैं। नाउ द क्वेश्चन कम्स, क्या मैं इतना वेट करने के लिए इंटरेस्टेड हूँ? यस, मैं इंटरेस्टेड हूँ। एंड सबसे अच्छी बात, इसका डिविडेंड यील्ड भी कम नहीं है, तो एफडी से ज़्यादा तो इसमें हमें डिविडेंड ही मिल जाएगा। पहला पॉइंट वो है। सेकंड, ढाई के पी पे ऐसी कंपनी ज़्यादा देर तक नहीं टिकती है। बहुत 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 जल्दी है इसकी न जाने कितनी हाई लेवल की अर्निंग्स आने लग जाएंगी और कितनी ज़्यादा प्राइस पे चली जाएगी हमें पता भी नहीं चलेगा। So for all these reasons P ratio बहुत कम है, बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा डिस्काउंट पे ट्रेड कर रही है, डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी अच्छा है and earnings and sales and net profit all time high पे है। So for all these reasons मैं इस कंपनी में अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट कर चुका हूँ। Power finance corporation and REC limited. REC limited की मैंने पिछली वीडियो में भी डिस्कशन की थी, आप जाके देख सकते हैं। एंड पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन में भी मैंने इन्वेस्टमेंट की है। अब इसके अलावा जो भी लोग एंड तक टिके हैं, thanks you so much for watching this video till the very end. इसमें मैं एक स्टॉक पे और डिस्कशन करूंगा, हल्का सा बताऊंगा, जिसमें मैंने कई बार बाय करने के लिए बोला भी हुआ है और खुद भी मैंने कई बार बाय किया है। And that stock is Manappuram, Manappuram finance. ये बार बार इस रेंज में आता है, ऊपर की तरफ 200 से ऊपर जाता है और फिर वापस नीचे आ जाता है। आ, आपको दिख रहा है, एक बार मैं आपको अपनी एक्सेल शीट पे ले जाके दिखाना चाहूंगा कि मैंने मन्नापुरम फाइनेंस किस प्राइस पे बेचा था। यहाँ पे मेंशन है या तो 28 अप्रैल को मैंने इसकी फर्स्ट वीडियो बनाई थी जब इसका प्राइस था 141, उसके बाद ये 202 के अराउंड तक गया था और 205 के अराउंड मैंने इसको बेचा था, नहीं 202 के बाद 205 भी गया था ये, वहाँ पे मैंने बेचा था, लगभग 37% का प्रॉफिट हुआ था मुझे। और अभी ये वापस 167 रुपीज़ के प्राइस पे आया हुआ है। मुझे कुछ नहीं चाहिए इससे, मैं नहीं चाहता ये 400-500 पे जाए। All I am saying is similar time horizon पे जितनी तेजी से ये बढ़ता है, ये बस रिसेंटली मतलब इस 210 के लेवल को भी अगर ये टच कर दे, जो कि बहुत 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 जल्दी करेगा, ट्रस्ट मी, कर दे तो भी मजा आ जाएगा। एंड बार बार ये होता है, आपको स्विंग यहाँ पे दिख ही रहा है, this is a typical swing trade. Value investing के लिए भी ये स्टॉक मेरे पास है और यहाँ से मुझे सीधा सीधा ऐसे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। I can literally visualize it going, going towards 200 levels. मैं इस स्टॉक में एफ एन ओ में पोजीशन बना चुका हूँ। सो गाइज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। अच्छी लगी तो इसको लाइक जरूर करना, कमेंट में thank you for this video लिखोगे या अपनी कोई क्वेरीज लिखोगे तो मेरे को काफी अच्छा लगेगा। एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो कर दो, वरना आपकी कोई बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगी। On that note, I see you in my next video. Take care, stay safe and happy investing.